वाह देखे दोस्तों टेस्टी और स्वादिश शीकन बनकर तियार हो गया है आईए आप सब भी खा लिजिए ये देखे मेरी धरम पतनी अपने नाती और पोता पोतियों के लिए कटोरी में निकाल दे रही है और चावल भी लगा दे रही है अभी सब मिलकर अभी खाएंगे दोस्तों नमस्ते ये देखे मेरे साथ में अभी पोति अराधिया और मेरा दोनोग नाती के लिए ये देखे दोस्तों ये मेरा देहती चिकन का पीस और इदर बगल में देखिए प्याज भी काट लिए हैं काट के रख लिए और अब चलते हैं मसाला त्यार करते हैं पहले तो मसाला भी पथर के सिलोट में त्यार किया जाता था लेकिन आज कल तो सुभी धाओ गिया है मसीन का मिक्सर मसीन का इसलिए मिक्सर मसीन में ही सारा मसाला त्यार कर दे र यह देखिए दोस्तों जब तक हम मसाला त्यार कर रहते तब तक मेरा नाती लोग अपने नानी के साथ मिल करें देखिए कडाही चला दिया है उसमें लसुन प्याइज पता डालकर अच्छे जंग से उसका फ्राय कर ले रहा है भून ले रहा है देखिए पूरा भूरा रंग अच्छे जंग से फ्राय हो गया उसमें चिकन डाल दिया अब चिकन डालने के बाद इसको फिर से अच्छे जंग से मिला मिला कर उसको फ्राय कर ले रहा है भून ले रहा है देखिए चारों तरप से ढुमा घुमा कर अच्छे जंग से भून ले रहा है उसके बाद आब हल हल्दी मिलाया जा रहा है, हल्दी मिला के फिर बढ़ियां से उसको भूना जाएगा, इसलिए मिला दे रही है, दोस्तों दरसल हम खुद बना देते, लेकिन चिकन मटन नहीं खाते हैं, इसलिए नानी और नाती लोग को मिल कर बनाने के लिए छोड़ दी हैं, और सभी मिल कर हल्दी जालने के बाद बढ़ियां से उसको भून ले रहा है, मिलाया जा रहा है चला चला कर बढ़ियां से, अब धीरे धीरे दिखिए, हल्दी का रंग बदल रहा है, और दिखिए, कितना अच्छा दिखने में लग रहा है, टेस्टी और सवाधिष्ट चिकन अज बना र वाह देखिए दोस्तो टेस्टी और स्वादिर शिकन बनकर तियार हो गया है आईए आप सब भी खा लिजिए ये देखिए मेरी धरम पतनी अपने नाती और पोता पोतियों के लिए कटोरी में निकाल दे रही है और चावल भी लगा दे रही है अभी सब मिलकर अभी दोस्तो अभी रात के 9 बज़े हैं और इस देखिए हम अपने दोनों मेहमाण नात्यों दोनों पोता दोनों पोतियों के साथ एक साथ बढ़र रात का खाना खा रहा है चिकन और भात सभी मिलकर खा रहा है देखिए बहुत ही टेष्टी और स्वादिश्क शिकन आज बना ह सब्सक्राइब कर देंगे और नए होंगे तो सब्सक्राइब कर देंगे तो आज की लिए इतना ही फिर मिलते हैं अगले बलोग में तब तक की लिए सभी को नमस्कार जोहार